फ्रेंड्स, आप सबका स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल PHARMA MCQ में। प्रैक्टिकल स्किल्स के क्वेश्चंस लेके आई हूँ। बच्चे बहुत कंफ्यूज हो रहे थे प्रैक्टिकल स्किल्स के क्वेश्चंस के लिए। तो जैसे कि आपको पता ही है, उड़ीसा में Pharmacist का एग्ज़ाम होना है 3 अगस्त को, है ना, और Pharmacist और मल्टीपर्पज़ हेल्थ वर्कर वाला, है ना। तो इसके लिए प्रैक्टिकल स्किल्स के क्वेश्चंस का एक घंटे का वीडियो मैंने अभी अपलोड किया था। अगर आप लोगों ने वो नहीं देखा तो वो वीडियो भी देख लेना, है ना। और बाकी कुछ क्वेश्चंस इसमें डिस्कस कर लेते हैं। बहुत ही इजी और सिंप्लीफाई तरीके से मैंने इसमें क्वेश्चंस आपको समझाने की कोशिश करी है, तो आपको मेरे हिसाब से इससे बहुत ही बढ़िया तरीके से क्वेश्चन समझ में आ जाएगा। क्योंकि बहुत से बच्चे कह रहे थे कि मैम कंफ्यूज हो रहा है, कब मल्टीप्लाई करते कब डिवाइड करते, कुछ भी समझ में नहीं आ रहा प्रैक्टिकल स्किल्स के क्वेश्चंस में। तो इसमें मैंने आपको बहुत ही ज़्यादा सिंप्लीफाई तरीके से एक्सप्लेन करने की कोशिश करी है। फिर भी आपका कोई डाउट होता तो आप कमेंट कर सकते हैं। ओके, तो स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले अगर आप लोग चैनल पर नए हैं, आप चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल को प्लीज सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, कमेंट करना, बेल आइकन को प्रेस करना, ताकि जो वीडियोस होते हैं उनके नोटिफिकेशन आप लोगों को मिल सके। ओके, तो देखिए बिना देरी स्टार्ट करते हैं आज का आपको बताया था तो बच्चे कह रहे थे मैम समझ कम आया है, तो मैं अब इस टाइप से लेके आई हूँ।
क्वेश्चन वीडियो।
अभी आप समझने की कोशिश करिए, आपको समझ आ जाएगा। ओके, देखिए how many gram of zinc oxide should be added to बत्तीस सौ thirty two hundred gram of five percent zinc oxide ointment to prepare an ointment containing twenty percent of zinc oxide. ठीक है, ये हमारा क्वेश्चन है। ठीक है, तो अब इसको कैसे सोल्व करना है, देखिए कह रहे हैं how many gram of zinc oxide should be added, कितना ग्राम जिंक ऑक्साइड ऐड करना है बत्तीस सौ gram of five percent zinc oxide में कितना जिंक ऑक्साइड ऐड करें, है ना। ये ऑइंटमेंट है आपका बत्तीस सौ gram of five percent zinc oxide ointment है, इसमें कितना जिंक ऑक्साइड और ऐड करो, कितना बनाना है आपको, ट्वेंटी परसेंट जिंक ऑक्साइड बनाना है। ठीक है, तो पहले तो आप इसमें देखो कितना जिंक ऑक्साइड प्रेजेंट है, बत्तीस सौ gram of five percent zinc oxide जो है, इसको आप जब आप कैलकुलेट करोगे, मैंने सारा बहुत ही ईजी तरीके से करा हुआ है, मैं अभी आपको समझा देती हूँ, एक बार ओवर ओवरव्यू देख लीजिए। बत्तीस सौ ग्राम ऑफ फाइव परसेंट का मतलब हो गया, ठीक है, तो बत्तीस सौ ग्राम ऑफ फाइव परसेंट, तो इसको आप ऐसे सिंपल कर सकते हो सोल्व, तो ये आपका आ जाएगा वन सिक्सटी ग्राम। तो मतलब कि इसमें one sixty gram zinc oxide present है, मतलब one sixty gram zinc oxide है, तो इसमें डाइल्यूएंट कितना है, मतलब बेस कितना प्रेजेंट है। जब आप थर्टी टू हंड्रेड में से ये वन सिक्सटी माइनस कर दोगे तो ये आपका आ जाएगा थ्री जीरो फोर जीरो, इस टाइप से आ जाएगा। इतना डाइल्यूएंट इसमें प्रेजेंट है, जिंक ऑक्साइड है वन सिक्सटी ग्राम और थ्री जीरो फोर जीरो आपका डाइल्यूएंट प्रेजेंट है। अब जो आपका इन्होंने कहा है कि कितना जिंक ऑक्साइड ऐड करोगे, कितना बनाना है आपने ट्वेंटी परसेंट। अब देखिए ट्वेंटी परसेंट का मतलब है कि इसमें ट्वेंटी परसेंट जिंक ऑक्साइड होगा, बाकी एटी परसेंट क्या होगा, डाइल्यूएंट होगा। तो देखिए अगर आपका एटी परसेंट डाइल्यूएंट है तो आपका जिंक ऑक्साइड ट्वेंटी परसेंट है, अगर एक डाइल्यूएंट होगा तो ट्वेंटी बाई एटी इस टाइप से करके आप ट्वेंटी बाई एटी और डाइल्यूएंट हमारा निकला कितना था इसमें थ्री जीरो फोर जीरो। तो इस टाइप से आप इसको कैलकुलेट कर सकते हैं। इससे आपका जो भी आंसर आ जाएगा सेवन सिक्सटी आई थिंक आएगा, सेवन, अभी मैं आगे कैलकुलेशन कर रखी है, ठीक है। तो देखिए इसमें 160 तो ऑलरेडी प्रेजेंट था जिंक ऑक्साइड, तो कितना और ऐड करोगे 760 बनाने के लिए, 760 में से 160 माइनस कर दोगे 600 ग्राम आपका आंसर आ जाएगा, ठीक है। तो ये मैंने आपको समझाया था, अगर अभी भी समझ में नहीं आया तो और भी सिंप्लीफाई तरीके से मैंने इसमें लिखा हुआ है, इसको देख के तो आपको मतलब कि समझ आ ही जाना है। फिर मैं एक और क्वेश्चन ऐसा ही लेके आई हूँ जिससे आपको बिल्कुल हंड्रेड परसेंट समझ आ जाएगा, ओके। देखिए कितना जिंक ऑक्साइड ऐड करना है, बत्तीस सौ gram of five percent zinc oxide में कितना जिंक ऑक्साइड ऐड करो, कितना, ताकि हमारा कितना प्रिपेयर हो जाए, ट्वेंटी परसेंट जिंक ऑक्साइड, है ना। तो ये इतना इंपॉर्टेंट, पता है क्वेश्चन मैं क्यों करा रही हूँ, क्योंकि प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन है, उड़ीसा में प्रीवियस ईयर में पूछा गया है, इसलिए मैं सोच रही हूँ कि आपको अच्छे से समझ आना चाहिए, है ना। देखिए फाइव परसेंट, देखिए ये फाइव परसेंट जो है, फाइव परसेंट का मतलब क्या होता है, है ना, मतलब कि पाँच ग्राम आपका जिंक ऑक्साइड है हंड्रेड ग्राम ऑइंटमेंट में। तो आप लोग पढ़ते हो ना वेट पर वेट, वेट पर वॉल्यूम, ये सब आपको इतना तो देखिए पता ही होगा। जैसे कि one percent weight पर वन परसेंट वेट पर वेट का मतलब क्या होता है, one gram in hundred M L, है ना। वन परसेंट, अब ये ऑइंटमेंट के केस में वेट पर वेट होगा तो one gram in hundred gram होता है, है ना। तो फाइव परसेंट का मतलब five gram in hundred gram, मतलब कि पाँच ग्राम जिंक ऑक्साइड है हंड्रेड ग्राम ऑइंटमेंट में। पाँच ग्राम, फाइव परसेंट का मतलब है पाँच ग्राम जिंक ऑक्साइड प्रेजेंट है आपके हंड्रेड ग्राम ऑइंटमेंट में। हंड्रेड ग्राम ऑइंटमेंट में पाँच परसेंट है। अब एक में निकालोगे तो आपने पढ़ा है, जब एक में निकालते तो हम डिवाइड करते हैं, ये तो हम छोटी क्लास में जब हम मैथ्स सोल्व करते थे तो हम पढ़ते थे, कम के लिए डिवाइड कर, ज़्यादा के लिए मल्टीप्लाई करते हैं ना। तो वन के लिए निकालोगे तो फाइव बाई हंड्रेड कर दोगे, है ना। फिर आपने क्या करना है, किसके लिए निकालोगे, बत्तीस सौ ग्राम में निकालोगे, थर्टी टू हंड्रेड में करोगे तो फाइव बाई हंड्रेड मल्टीप्लाई कर दो थर्टी टू हंड्रेड से, ठीक है। तो इसको सोल्व करोगे तो one sixty gram zinc oxide आ जाएगा। इस टू को टू से काट दो, थर्टी टू को फाइव से मल्टीप्लाई करोगे तो वन सिक्सटी आएगा। मतलब कि आपका बत्तीस सौ ग्राम ऑफ फाइव परसेंट जो आपका है, बत्तीस सौ gram of five percent zinc oxide ointment जो है उसमें आपका जिंक ऑक्साइड कितना है, वन सिक्सटी ग्राम है। अब वन सिक्सटी ग्राम जिंक ऑक्साइड है, बत्तीस सौ ग्राम जो आपका है इसमें जिंक ऑक्साइड कितना है, वन सिक्सटी ग्राम। तो बाकी का जो है वो आपका डाइल्यूएंट है। तो मतलब कि बत्तीस सौ में से आप थर्टी टू हंड्रेड में से वन सिक्सटी माइनस कर दोगे तो आपका डाइल्यूएंट निकल के आ जाएगा, है ना। तो डाइल्यूएंट कितना आएगा, three zero four zero gram diluent present है इसमें, है ना। मतलब कि आपका इसमें वन सिक्सटी ग्राम तो जिंक ऑक्साइड है और बाकी का इसमें डाइल्यूएंट प्रेजेंट है, इतना डाइल्यूएंट आपका है, है ना। अब आपको बनाना कितना है, ट्वेंटी परसेंट। कह रहा है अगर ट्वेंटी परसेंट आपने प्रिपेयर करना तो ट्वेंटी परसेंट जो है, ट्वेंटी परसेंट ऑइंटमेंट में आपका ट्वेंटी ग्राम तो जिंक ऑक्साइड होगा, बाकी का क्या होगा आपका डाइल्यूएंट होगा, एटी परसेंट डाइल्यूएंट होगा। मतलब कि ट्वेंटी ग्राम जिंक ऑक्साइड है तो डाइल्यूएंट कितना आया इसमें, एटी ग्राम आया, है ना। अब देखो, अब एटी ग्राम अगर डाइल्यूएंट है आपका तो आप फिर से सिंपल कैलकुलेशन करो। देखो ट्वेंटी परसेंट ऑइंटमेंट का मतलब है ट्वेंटी ग्राम जिंक ऑक्साइड है हंड्रेड ग्राम ऑइंटमेंट में, है ना। तो इसमें डाइल्यूएंट कितना बच गया आपका, एटी ग्राम है। कह रहा अगर एटी ग्राम डाइल्यूएंट है तो जिंक ऑक्साइड कितना होगा, ट्वेंटी ग्राम होगा। फिर से एक के लिए निकालोगे तो डिवाइड कर दोगे, और फिर आपका अगर डाइल्यूएंट इतना है तो इसमें जिंक ऑक्साइड कितना होना चाहिए वो निकाल लो। आपको पता है वन सिक्सटी ग्राम तो ऑलरेडी प्रेजेंट है, लेकिन होना कितना चाहिए, था-, three, three zero four zero gram diluent होगा तो आप इससे कैलकुलेट कर लोगे। Three zero four zero gram diluent होगा तो आपका जिंक ऑक्साइड ऐसे कैलकुलेट करके निकाल लो। ट्वेंटी बाई एटी जो हमारा था इसको मल्टीप्लाई कर दिया हमने थ्री जीरो फोर जीरो से, तो इसको जब कैलकुलेट करोगे आप सेवन सिक्सटी ग्राम आपका आ जाएगा, है ना। तो मतलब इतना प्रेजेंट होना चाहिए। अब आपका जो वन सिक्सटी ग्राम तो ऑलरेडी प्रेजेंट है, वन सिक्सटी ग्राम तो ऑलरेडी प्रेजेंट है ना, कितना होना चाहिए, सेवन सिक्सटी होना चाहिए, जिसमें से वन सिक्सटी ग्राम तो हम देख चुके हैं, तो मतलब कि कितना और ऐड करोगे, कितना और ऐड करोगे, है ना, सेवन सिक्सटी होना चाहिए। फाइव परसेंट ऑइंटमेंट में already one sixty gram zinc oxide present है, तो कितना और ऐड करेंगे, सिंपल है, सेवन सिक्सटी में से वन सिक्सटी माइनस करोगे तो सिक्स हंड्रेड ग्राम आपका आ जाएगा आंसर, है ना। तो अभी मेरे हिसाब से आपको समझ आ गया होगा, कॉपी पेन लेके बैठिए, उससे समझने की कोशिश करिए, इसको लिख के, है ना। फिर भी कोई डाउट रहता है तो आप मुझे बता सकते हैं, है ना। मैंने आपको अपना व्हाट्सअप नंबर भी दिया हुआ, आप वहाँ से भी बता सकते हैं। अब सेम ऐसा ही क्वेश्चन मैं एक और लेके आई हूँ, इस क्वेश्चन को ना आप अपने आप से सोल्व करिए, वही क्वेश्चन है बिल्कुल सेम है, बस इसमें से ये जो, आ, वैल्यूज़ है ये डिफरेंट है, बाकी सेम टू सेम है। तो आप क्या करें, आपने वो क्वेश्चन समझ लिया, कॉपी में निकाल के देख लिया, आप अपने आप से इस क्वेश्चन को करिए, है ना। लेकिन मैंने इसमें इसका सोल्यूशन प्रोवाइड करा है, अगर आपको समझ में ना आए बट फिर आपको क्या करना है, इसको करके देखना है खुद से कि आपका बनता है नहीं बनता। फिर मैंने इसमें, आ, जो है सोल्व कर रखा है, फिर आप मैच करना आपने ऐसा किया है या नहीं किया, ठीक है। देखो, how many gram of zinc oxide should be added to thirty four hundred gram of ten percent zinc oxide ointment to prepare a product containing fifteen percent of zinc oxide. वही है सेम टू सेम। देखिए चौंतीस सौ ग्राम ऑफ टेन परसेंट का मतलब क्या हो गया, मतलब कि दस ग्राम आपका जिंक ऑक्साइड है वही हंड्रेड ग्राम ऑइंटमेंट में, तो चौंतीस सौ ग्राम ऑइंटमेंट में कितना जिंक ऑक्साइड होगा, तो तीन सौ चालीस ग्राम जिंक ऑक्साइड निकल जाएगा। अब चौंतीस सौ ग्राम ऑइंटमेंट में तीन सौ चालीस ग्राम जिंक ऑक्साइड है, बाकी का जो बचा वो क्या है, वो डाइल्यूएंट है। तो three four thirty four hundred में से थ्री फोर्टी माइनस करोगे तो आपका जो भी आएगा वो डाइल्यूएंट निकल के आ जाएगा, मतलब कि इसमें इतना डाइल्यूएंट प्रेजेंट है। अब फिफ्टीन परसेंट जिंक ऑक्साइड का मतलब है फिफ्टीन ग्राम जिंक ऑक्साइड है, बाकी का डाइल्यूएंट है एटी फाइव ग्राम क्या हो गया, डाइल्यूएंट हो गया। अब देखिए एटी फाइव डाइल्यूएंट होगा तो जिंक ऑक्साइड फिफ्टीन है, एक डाइल्यूएंट होगा तो जिंक, जिंक ऑक्साइड निकालोगे, एक के लिए डिवाइड कर दोगे और फिर आपका इतना जो माइनस करोगे इसको थर्टी फोर हंड्रेड को माइनस करोगे थ्री फोर्टी से, उतना जो डाइल्यूएंट आएगा फिर उसको इससे मल्टीप्लाई कर दोगे तो आपका पहले वाले की तरह आप इसको निकाल लोगे, ठीक है। तो मैंने इसको सोल्व भी कर दिया है। देखिए टेन परसेंट का मतलब क्या हुआ, क्योंकि इसमें चौंतीस सौ ग्राम ऑफ टेन परसेंट दिया हुआ है, टेन परसेंट का मतलब है टेन ग्राम जिंक ऑक्साइड है हंड्रेड ग्राम ऑइंटमेंट में, है ना। हंड्रेड ग्राम ऑइंटमेंट में टेन ग्राम है तो एक ग्राम ऑइंटमेंट में कितना होगा, टेन बाई हंड्रेड, और चौंतीस सौ ग्राम में कितना होगा, टेन बाई हंड्रेड मल्टीप्लाई कर दोगे थर्टी फोर हंड्रेड से three forty gram zinc oxide present है हमारा, थर्टी फोर हंड्रेड जो आपका, अ, थर्टी फोर हंड्रेड ग्राम जो ऑइंटमेंट है उसमें तीन सौ चालीस ग्राम जिंक ऑक्साइड है, बाकी का बचा हुआ क्या है, डाइल्यूएंट है, तो थ्री फोर्टी ग्राम तो जिंक ऑक्साइड है तो थर्टी फोर हंड्रेड ग्राम ऑइंटमेंट में, बाकी का इसको माइनस कर दोगे तो थ्री जीरो सिक्स जीरो ग्राम आपका डाइल्यूएंट प्रेजेंट है।
अब आपका जो 15% जो जिंक ऑक्साइड है उसमें डाइलुएंट कितना होगा, 85 होगा, है ना, क्योंकि 15 ग्राम तो जिंक ऑक्साइड है, बाकी का डाइलुएंट है, कितना होगा डाइलुएंट, 85 ग्राम होगा। अब अगर 85 ग्राम डाइलुएंट है तो जिंक ऑक्साइड 15 ग्राम है, एक होगा तो कितना होगा, और 3060 जो हमने निकाला था वो होगा तो कितना होना चाहिए, इसको कैलकुलेट कर लो, सिंपल है ना। तो देखिए 85 ग्राम डाइलुएंट है तो जिंक ऑक्साइड 15 ग्राम है, 1 ग्राम डाइलुएंट होगा तो जिंक ऑक्साइड इतना होगा, 3060 ग्राम डाइलुएंट के लिए जिंक ऑक्साइड का ये आएगा। इसको सोल्व कर लो, कैलकुलेट करोगे इसको, आ, सिंपल है, कैलकुलेट कर लेना, 540 ग्राम आपका निकल के आएगा, मतलब कि 540 ग्राम जिंक ऑक्साइड प्रेजेंट होना चाहिए, और ऑलरेडी 340 ग्राम तो प्रेजेंट है ही आपका, है ना। आपका जो है 10% जिंक ऑक्साइड ऑइंटमेंट में ऑलरेडी 340 ग्राम तो जिंक ऑक्साइड प्रेजेंट है, और होना चाहिए कितना आपका, ये 540 ग्राम होना चाहिए। तो कितना और ऐड करोगे, कैसे निकालोगे, माइनस कर दोगे, 200 ग्राम और ऐड करना है। अभी अभी बताओ इसमें कोई कंफ्यूजन है या नहीं है, मेरे हिसाब से ये आपको बिल्कुल क्लियर हो चुका है, है ना, ठीक है, समझ आ गया, ओके, बहुत ही बढ़िया तरीके से समझ आ गया। अभी एक आपका एलिगेशन मेथड है, उसको और इसी, इसी क्वेश्चन में देख लेते हैं। एलिगेशन मेथड देखिए इसको, इसमें कैसे क्वेश्चंस आते हैं। देखिए in what proportion should alcohol of 95% and 50% strength be mixed to make 70% alcohol. देखिए 95% अल्कोहल और 50% अल्कोहल, ये स्ट्रेंथ दी हुई है, इनको किस प्रोपोर्शन में मिक्स करें कि आपने कितना बनाना है, 70% अल्कोहल बनाना है। इस टाइप के क्वेश्चन हो तो आपने एलिगेशन मेथड का यूज़ करना है। तो इसमें कैसे करते हैं सोल्व, देखिए इसमें देखिए सबसे पहले तो आप यहाँ पर लिखेंगे हायर जो आपको स्ट्रेंथ दी हुई वो 95% हायर है, और जो लोअर स्ट्रेंथ है वो यहाँ लिखोगे 50%, और जो डिजायर्ड है वो यहाँ पर लिखोगे जो 70% है, है ना, हायर लोअर और डिजायर्ड। अब क्या करना है आपने, देखिए ये हायर वाला है, इसको डिजायर्ड वाले में से माइनस करोगे तो आपका जो निकल के आएगा, जैसे 95 में से आपने 70 माइनस करा, 25 जो आया, तो ये क्या आएगा, ये आएगा कितने पार्ट्स इसके सामने वाला, मतलब कि 50% के आपने इतने पार्ट्स, 25 पार्ट्स ऑफ 50% अल्कोहल, है ना। और आप जब, अ, जो लोअर वाला है उसमें से आप डिजायर्ड, मतलब डिजायर्ड में से लोअर वाला माइनस करोगे तो जो भी निकल के आएगा वो होगा इसका, मतलब कि 20 पार्ट्स ऑफ 95% अल्कोहल, ठीक है, समझ आ गया, ठीक है। तो ये आपने करना, तो इससे आपका ये रिलेटिव अमाउंट निकल के आ जाएगा, twenty is to twenty five आ गया। इसको सिंप्लीफाई करोगे तो फोर इज टू फाइव, ये मतलब कि 4 पार्ट्स इसके और 5 पार्ट्स इसके लोगे तो आपका जो है बन जाएगा 70% अल्कोहल, ठीक है। तो इस तरीके से ये आपने, अ, क्वेश्चन सोल्व करने होते हैं, ठीक है। तो अभी, अ, इसमें देखिए, इसमें देखिए difference between strength of stronger component, जैसे स्ट्रॉन्गर आपको 95% दिया हुआ था, तो difference between strength of stronger and desired, desired जो था डिजायर्ड का और स्ट्रॉन्गर का जो डिफरेंस होता है वो क्या करता है, indicate the number of part of weaker to be used. Weaker वाले का पार्ट्स इंडिकेट करेगा जब आप स्ट्रॉन्गर और डिजायर्ड को माइनस करोगे। तो वही हमने करा था, है ना, यही तो करा था। जब हमने स्ट्रॉन्गर को और डिजायर्ड को माइनस करा तो ये क्या निकल के आया, वीकर वाले का, जो वीकर वाले का कितना पार्ट हमने यूज करना वो निकल के आया। ऐसे ही आप जब वीकर वाले को और डिजायर्ड वाले को माइनस करोगे तो स्ट्रॉन्गर वाले का कितना यूज करना वो निकल के आएगा, ठीक है। तो सिंपल ऐसे ऐसे करना है आपने, इसमें कुछ और भी है नहीं, बस इतना ही इसमें पूछते हैं कि कितना प्रपोर्शन मिक्स करना, तो आपने ऐसे रिलेटिव अमाउंट निकालनी होती है। And the difference between desired strength and desired strength and the strength of weaker component indicate the number of parts of stronger to be used, ठीक है। तो यही हमने क्वेश्चन में करा है। तो एक दो क्वेश्चन और देखिए जिससे आपको और भी ज़्यादा क्लियर अच्छे से हो जाएगा ये। तो इसमें तीन स्ट्रेंथ दी हुई है। ए हॉस्पिटल Pharmacist है ना, wants to use three lots of zinc oxide ointment, कि एक हॉस्पिटल Pharmacist है उसे क्या यूज़ करना है, three lots of zinc oxide ointment respectively, कौन कौन कितने परसेंट है, fifty percent, twenty percent, five percent of zinc oxide. कह रहे हैं in what proportion should they be mixed, किस प्रपोर्शन में, किस रेशो में इनको मिक्स करना है to prepare ten percent zinc oxide ointment. तो वही लगाओ एलिगेशन मेथड, इनको किस रेशो में मिक्स करना है कि आपने ये बनाना है। डिजायर्ड ये है, बाकी आपको ये दिए हुए हैं फिफ्टी, ट्वेंटी और फाइव। देखो अब तीन है तो देखो ये तीनों आपने लिख लिए, ये टेन लिख लिया, डिजायर्ड लिख लिया। अब देखो पहले दो पेयर लो, मतलब कि टेन से ज़्यादा वाला लोगे एक और एक टेन से कम लोगे, है ना, तो वो आपका हायर और लोअर बन जाएगा, डिजायर्ड ये हो जाएगा। तो टेन से ज़्यादा है फिफ्टी और टेन से कम है फाइव, तो एक पेयर तो आपका ये बन गया फिफ्टी और फाइव का। दूसरा पेयर क्या बनेगा, दूसरा पेयर देखिए फिफ्टी और ट्वेंटी नहीं बन सकता, एक टेन से ज़्यादा होना चाहिए, दूसरा टेन से कम होना चाहिए। तो दूसरा पेयर आपका ट्वेंटी और फाइव का बनेगा, ट्वेंटी टेन से ज़्यादा, फाइव टेन से कम। तो इसमें ऐसे दो पेयर्स बनेंगे, है ना, ठीक है। मेरे हिसाब से आपको समझ आ रहा है। तो पहले आप ये फिफ्टी और फाइव वाला कीजिए, मतलब कि आप भूल जाओ कि बीच में ये है भी या नहीं, आप सिर्फ ये फिफ्टी और फाइव अभी याद रखो। जब आप इसको सोल्व करोगे, जैसे सिंपल मैंने आपको बताया कि भाई फिफ्टी में से टेन आपने, आ, स्ट्रॉन्गर और डिजायर्ड को माइनस करोगे तो जो आपका फोर्टी निकल के आएगा वो होएगा कि इसके वीकर वाले के जो पार्ट्स यूज़ करने हैं, है ना। फिर आप इसको वीकर को और डिजायर्ड को माइनस करोगे तो आपका जो निकल के आएगा वो स्ट्रॉन्गर के पार्ट्स इतने यूज़ करने हैं, निकल के आएगा, ठीक है। तो ये तो आपकी हो गई एक पेयर की बात। अब दूसरे पेयर को भी देखो, है ना, तो एक पेयर को आपने सोल्व कर लिया, इससे फोर्टी और फाइव आए थे। अब दूसरा पेयर ये वाला देखो, है ना, टेन, टेन से बड़ा है ट्वेंटी, टेन से छोटा है फाइव। तो ट्वेंटी में से आप, आ, जो हायर है, हायर में से डिजायर्ड माइनस करोगे तो आपका ट्वेंटी में से टेन माइनस करोगे तो क्या आएगा, टेन। वो किसका आएगा, वीकर वाले का, फाइव वाले का, है ना। तो फाइव वाले का फोर्टी पहले था, टेन अब आए, इन दोनों को जो ऐड कर दोगे तो फिफ्टी पार्ट्स आ जाएगा आपका फाइव परसेंट ऑइंटमेंट का, है ना। और जो वीकर है, वीकर में डिजायर्ड में से, अ, वीकर माइनस करोगे तो आपका स्ट्रॉन्गर का निकल के आएगा, है ना। तो टेन में से फाइव माइनस करोगे तो फाइव पार्ट्स आएगा, ये ट्वेंटी परसेंट, ये इस वाले का ट्वेंटी परसेंट ऑइंटमेंट का। तो मेरे हिसाब से मैं आपको समझा पा रही हूँ, है ना। तो ये आपका आ जाएगा फाइव परसेंट तो फिफ्टी पर, जो फाइव पार्ट्स लेंगे फिफ्टी परसेंट ऑइंटमेंट का और फाइव पार्ट्स लेंगे ट्वेंटी परसेंट ऑइंटमेंट का और ये forty plus ten fifty parts लेंगे फाइव परसेंट ऑइंटमेंट का। तो इनका रेशो है five is to five is to fifty है। रेशो क्या आएगा, relative amount five is to five is to fifty, इसको सिंप्लीफाई कर दोगे one is to one is to ten आ जाएगा, ठीक है। तो ये अगर आपको इस टाइप से तीन जो है स्ट्रेंथ दी हुई है तो इस टाइप से क्वेश्चन सोल्व करेंगे। अभी अगर चार स्ट्रेंथ दी होंगी तो कैसे करोगे, तो ये मेरे हिसाब से आपको समझ आ गया। अब आपको चार स्ट्रेंथ देखिए, इसमें कुछ भी नहीं, आपको सिर्फ रेशो बताना है किस रेशो में मिक्स करना है, कोई ज़्यादा हार्ड एंड फास्ट कैलकुलेशन तो है ही नहीं इसमें। देखिए in what proportion में a manufacturing pharmacist mix twenty percent, fifteen percent, five percent and three percent zinc oxide ointment to prepare ten percent ointment. अब आपको चार स्ट्रेंथ दी हुई है, twenty percent, fifteen percent, five percent और थ्री परसेंट, तो आपने इनको मिक्स करके क्या बना, टेन परसेंट ऑइंटमेंट बनाना है। ट्वेंटी, फिफ्टीन, फाइव और थ्री, इसको यहाँ पर लिख लो, लिख लिया ट्वेंटी, फिफ्टीन, फाइव और थ्री लिख लिया हमने, है ना। तो इसके पेयर बनाओ, एक तो टेन से कम होना चाहिए, एक टेन से ज़्यादा होना चाहिए, है ना, तभी तो आपका वीकर और स्ट्रॉन्गर बनेगा। डिज़ायर तो ये बन जाएगा, स्ट्रॉन्गर जो होगा टेन से ज़्यादा होगा, तो आपने एक पेयर तो बना लिया ट्वेंटी का, टेन से ज़्यादा, थ्री टेन से कम, है ना। तो इसमें आपके आ, एक तो इस तरीके से, इसमें दो तरीके से आपके पेयर्स बन सकते हैं, क्योंकि देखिए एक आपने ट्वेंटी और थ्री लिया, ट्वेंटी टेन से ज़्यादा और फाइव मतलब थ्री टेन से कम, फिर दूसरा पेयर ये टेन फिफ्टीन जो है टेन से ज़्यादा, फाइव टेन से कम, दो पेयर तो ये हो गए। बाकी आपका ट्वेंटी और फाइव भी पेयर में हो सकता है, फिफ्टीन और थ्री भी हो सकता है, तो वो नेक्स्ट उसमें देखेंगे हम। एक कंडीशन तो ये ये है, एक और तरीके से इसके पेयर्स बन सकते हैं, वो अभी आगे देखेंगे, पहले ये देखो, ठीक है। तो अभी इन दोनों को आप भूल जाओ, हैं, पहले सिर्फ ये देखो ट्वेंटी और थ्री है यहाँ पर, तो आपका ये स्ट्रोंगर है, ये वीकर है, ये डिजायर्ड है। तो स्ट्रोंगर में से डिजायर्ड माइनस करोगे, टेन जो आएगा, ट्वेंटी में से टेन माइनस करो, जो टेन आया, टेन पार्ट्स किसके आएंगे, वीकर वाले के आएंगे, ten parts of three percent ointment. अब आप क्या करोगे, वीकर वाला माइनस करोगे डिजायर्ड वाले में से, तो जो निकल के आएगा टेन में से थ्री माइनस करा सेवन निकल के आएगा, वो किसके पार्ट्स होंगे, स्ट्रोंगर वाले के, ten part seven parts of twenty percent ointment. समझ आ गया यहाँ तक, ठीक है। तो ये टेन और सेवन समझ आ गया, ठीक है। तो आप आ, क्या करो, अब आप इनको भूल जाओ, इनको भूल जाओ, अब इनको याद रखो। टेन से ज़्यादा फिफ्टीन, टेन से कम फाइव, स्ट्रॉन्गर फिफ्टीन है, फाइव वीकर है, टेन डिजायर्ड है। Stronger minus desired fifteen minus ten, fifteen में से ten, stronger minus desired is equal to five, five parts किसके, वीकर वाले के, फाइव परसेंट के, है ना। अब आपका डिजायर्ड में से वीकर माइनस करेंगे तो फाइव आया, फाइव किसका, स्ट्रॉन्गर वाले का, तो फिफ्टीन परसेंट ऑइंटमेंट के फाइव पार्ट्स, ठीक है। तो मेरे हिसाब से मैं आपको क्लियर कर पा रही हूँ, ठीक है। तो ये हमारा सारा आ गया। तो इनका रिलेटिव अमाउंट लिख दोगे seven is to five is to five is to ten, seven parts आपके ट्वेंटी परसेंट ऑइंटमेंट के हो गए, five parts ten fifteen percent ointment के, फाइव पार्ट्स फाइव परसेंट ointment के and ten parts three percent ointment के हो गए। ये इन ये रिलेटिव अमाउंट है, इस, इस रेशो में इनको मिक्स करोगे तो आपका ये बन जाएगा टेन परसेंट का, ठीक है।
एक तो तरीके से ये आंसर आ सकता है, इसमें दो तरीके से आंसर आ सकता है। अब एक देखिए इनके पेयर आपने अभी तो ट्वेंटी और थ्री, फिफ्टीन और फाइव बनाया, एक पेयर ये भी बन सकते हैं। देखो टेन से ज़्यादा मतलब टेन से बड़ा ट्वेंटी और टेन से कम फाइव, तो एक तो पेयर ये बन सकता है। टेन से बड़ा फिफ्टीन और टेन से छोटा थ्री, तो एक पेयर ये भी बन सकता है। तो इसको ऐसे भी सोल्व कर सकते हो। तो वही है, इसको भी वैसे ही करो जैसे हमने करा था। तो अभी एक बार जब इसको और इसको सोल्व करोगे तो आप इनको भूल जाओ, ठीक है। तो टेन से बड़ा ट्वेंटी, टेन से छोटा फाइव, स्ट्रॉन्गर हो गया ट्वेंटी, वीकर हो गया फाइव। स्ट्रॉन्गर में से डिजायर्ड माइनस करा, ट्वेंटी में से टेन माइनस करा, जो टेन आया किसका आया, वीकर वाले का, ten parts of five percent ointment, ठीक है। अब डिजायर्ड में से जो आप वीकर माइनस करोगे तो निकल के आएगा फाइव, किसका, स्ट्रॉन्गर के पार्ट्स, तो five parts of twenty percent ointment. समझ आ रहा है। अब इनको भूल जाओ और ठीक है, अब इन दोनों को भूल जाओ, अभी अभी जो है आप इनको भूल जाओ, अब इनको याद रखो। टेन से बड़ा फिफ्टीन, टेन से छोटा थ्री, ये स्ट्रॉन्गर है, ये वीकर है, डिजायर्ड है। Stronger minus desired is equal to fifteen में से टेन गया, फाइव पार्ट्स किसके, वीकर वाले के, थ्री परसेंट ऑइंटमेंट के। डिजायर्ड माइनस वीकर, टेन में से थ्री गया, सेवन पार्ट्स किसके, स्ट्रॉन्गर वाले के, तो फिफ्टीन परसेंट के। मेरे हिसाब से आपको समझ आ गया। तो आपका ये relative ratio five is to seven is to ten is to five ये भी आ सकता है, और जो हमने वो देखा था, तो इसके दोनों तरीके से आपके आंसर निकल के आ सकते हैं। तो मेरे हिसाब से आपको ये समझ आ गया है, है ना। तो ऐसे आपको तीन दे दे, चार दे दे, दो भी दे सकते हैं, मतलब कि किस रेशो में आपने, जैसे कि ट्वेंटी परसेंट और फाइव परसेंट को किस रेशो में आप मिक्स करो कि डिज़ायर्ड आपका कितना बन जाए, टेन परसेंट बन जाए। तो सिंपल आपने इस तरीके से सोल्व करना है। स्ट्रॉन्गर लिखोगे, नीचे वीकर लिखोगे, यहाँ पर डिज़ायर्ड लिखोगे। स्ट्रॉन्गर में से आपने डिज़ायर्ड माइनस करा तो जितना भी निकल के आएगा उतने पार्ट्स होंगे आपके किसके, वीकर के, है ना। और जब आप डिज़ायर्ड में से वीकर माइनस करोगे तो जो भी निकल के आएगा वो किसके पार्ट्स होंगे, स्ट्रॉन्गर के। ये बात याद रख लेना, आपके क्वेश्चन इजीली सॉल्व हो जाएंगे। तो मेरे हिसाब से ये क्वेश्चन जो है आपको बिल्कुल अच्छे से क्लियर हो चुका है, है ना।
Nine seventy five milligram of aspirin. कह रहे देखिए तीन टेबलेट्स जो हैं, तीन टेबलेट्स उनमें नौ सौ पिचहत्तर मिलीग्राम एस्प्रिन प्रेजेंट है। तीन टेबलेट्स में कितना एस्प्रिन है, nine seventy five M G. How many milligram should be contained in twelve tablets. Simple है, देखो तीन टेबलेट्स में नौ सौ पचहत्तर एम जी एस्प्रिन है तो ट्वेल्व टेबलेट्स में कितना होगा। जब आप छोटे थे तो आप मैथ्स में कैलकुलेशन करते थे कि भाई जैसे आ, कि एक आ, जो आ, मतलब कि आपने कैलकुले जो मैथ्स के न्यूमेरिकल सोल्व करें ना, बिल्कुल तो बिल्कुल ही सिंपल है। देखिए इससे सिंपल तो कुछ हो ही नहीं सकता, इसलिए मैं आपको बिल्कुल सिंपल से लेके आई हूँ ताकि आपको आ, समझने में इजी लगे, है ना। देखिए तीन टैबलेट्स में नौ सौ पचहत्तर एम जी एस्प्रिन है तो एक टेबलेट में कितना होगा, तो अगर आपको एक के लिए निकालना था तो आपने डिवाइड करा था ना पहले, पहले
छोटे थे जब वहाँ पे चले जाइए, जब आपने इस टाइप के कैलकुले मैथ्स पढ़ा था, है ना, तो एक के लिए निकालेंगे तो आप डिवाइड करेंगे तो इसको इससे डिवाइड कर दिया आपने, 975 को डिवाइड करा 3 से, आप 12 का निकाल दीजिए, 12 टेबलेट्स के लिए आप ज़्यादा के लिए निकाल रहे हो तो मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, है ना। इसको nine seventy five divide by three into four multiply four, तो इसको आप सॉल्व कर लेंगे, है ना। इसको यहाँ पर आप सोल्व कर लेना, देखिए मैंने सोल्व करके दिखाया हुआ है। 3 को हमने 12 से काट दिया, थ्री फोर जा ट्वेल्व, नाइन सेवेंटी फाइव को फोर से मल्टीप्लाई कर दोगे तो thirty nine hundred M G आ जाएगा। अब 3 टैबलेट्स में तो नौ सौ पचहत्तर एम जी एस्प्रिन था, तो 12 टैबलेट्स में कितना एस्प्रिन होगा, three nine double zero, thirty nine hundred M G. अगर आपसे कहते कि कितना ग्राम एस्प्रिन होगा, इसमें तो एम जी पूछा है, सिंपल है, कोई आपको यूनिट कन्वर्ट नहीं करनी। लेकिन अगर आपसे ग्राम पूछते भाई तीन ट्वेल्व टैबलेट्स में कितना ग्राम एस्प्रिन होगा, तो ये आपका जो एम जी आया था इसको आपने ग्राम में कन्वर्ट करना था, तो आपको ये आना चाहिए कि आप एम जी को ग्राम्स में कैसे कन्वर्ट करेंगे। देखिए देखिए जो एम जी होता है इसको ग्राम में कन्वर्ट करेंगे तो आपने क्या करना है, 1000 से डिवाइड करना है, क्योंकि छोटी यूनिट है इसको बड़ी यूनिट में कन्वर्ट कर रहे हो तो लेकिन देखिए एक ग्राम जो होता है उसमें 1000 एम जी, देखिए ये इतना सिंपल जो आपको ये सब चीज़ें आनी चाहिए जब आप कैलकुलेशन सॉल्व कर रहे हो, तो मान के चलो ये सब आपको आता है, है ना। तो एम जी को अगर ग्राम में कन्वर्ट करोगे 1000 से डिवाइड कर दोगे, अब आप इसको 1000 से अगर डिवाइड करते हो तो आपका क्या आ जाएगा, 3.9 ग्राम। अगर ग्राम में पूछते तो आपने 3.9 ग्राम आता, लेकिन आपसे एमजी में पूछा तो सिंपल जो है आपका यही आंसर आएगा। तो मेरे हिसाब से आपको ये आ, क्लियर हो गया ना। तो formula for 1250 tablets contain 6.25 gram of diazepam. 1250 tablets जो हैं उनमें छः पॉइंट दो पाँच जो है ग्राम एस्प्रिन डायजेपाम है, सॉरी 1250 टैबलेट्स में इतना डायजेपाम है। How many gram of diazepam should be used in preparing 350 tablets. देखिए आपको बता रखा है 1250 टैबलेट्स में कितना डायजेपाम है, अब कह रहे 350 टैबलेट्स में कितना होगा। सिंपल सिंपल वही उसी तरीके से कैलकुलेट करो भाई, 1250 टैबलेट्स में 6.25 ग्राम डायजेपाम है तो एक में कितना होगा, डिवाइड कर दोगे 6.25 को 1250 से, आप 350 टैबलेट्स में कितना होगा मल्टीप्लाई कर दो। सिंपल आपने इसको सॉल्व करके देखना बस। ये 6.25 को डिवाइड करा 1250 से, मल्टीप्लाई करा 350 से। अब आप इसको सॉल्व कर लो, बिल्कुल सिंपल सा कैलकुलेशन है, कोई माथा पच्ची करने की ज़रूरत है नहीं इसमें। ये पॉइंट हटा दो इसको एक बारी, तो यहाँ पर नीचे 100 लगा दो, ठीक है। तो 0 से 0 काट दो, 125 को करोगे तो 5 जहाँ होता है 625, है ना, है ना, सही कर रही हूँ ना मैं। आ, उसके बाद आप कर दो आ, इसको सिंपल इनसे 35 को 5 से मल्टीप्लाई करोगे ना तो ये देखिए फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव का फाइव, दो कैरी लगी, Seventy one seventy five by hundred होगा तो वन पॉइंट सेवन फाइव आ जाएगा। सिंपल इतना कैलकुलेशन तो देखिए आप कर ही लेना है ना। तो यहाँ पर मैंने सारा कैलकुलेशन कर दिया ना, बहुत ही ज़्यादा मतलब कि आपको समझ नहीं आता, इस करके मैंने इसमें कैलकुलेशन करके नहीं दिखाया। बाकी ये सॉल्व तो आप कर ही लोगे ना, ठीक है। समझ आ गया क्वेश्चन भी भाई। 1250 टैबलेट्स में 6.25 ग्राम डायज़ेपाम है, तो 350 टैबलेट्स में कितना डायज़ेपाम होगा, है ना। और आपको अभी इसमें आ, ये भी नहीं पूछा हुआ कितना एमजी या फिर मतलब कि सिंपल ग्राम ही पूछा हुआ है। अगर इसमें अगर आपसे अलग पूछ लेते हैं, देखिए अभी तो दोनों यूनिट सेम है, यहाँ पे भी ग्राम है यहाँ पे भी ग्राम है, लेकिन यूनिट अलग होती है तो आपको यूनिट सेम करनी होती है, वहाँ पर बच्चे कंफ्यूज हो ही जा रहे हैं। तो वो भी आपको सारा अच्छे से समझाऊंगी, दिक्कत ना पाओ, बहुत बढ़िया तरीके से समझाऊंगी। समझ आ गया ना। नेक्स्ट देखो, इफ हंड्रेड कैप्सूल कंटेन पाँच सौ M G of an active ingredient, कह रहे हैं सौ कैप्सूल जो है उनमें पाँच सौ एम जी एक्टिव इंग्रेडिएंट है, सौ कैप्सूल में कितना पाँच सौ एम जी है। हाउ मैनी मिलीग्राम, मिलीग्राम ही पूछा है, दोनों सेम है, कोई दिक्कत है नहीं। कितना मिलीग्राम इंग्रेडिएंट विल 48 कैप्सूल्स में कितना होगा। देखिए सौ कैप्सूल में पाँच सौ एम जी है तो एक में कितना होगा पाँच सौ बटे सौ, तो 48 में कितना होगा, 48 से मल्टीप्लाई कर दो, इसको कैलकुलेट कर लो, टू फोर्टी एम जी आ जाएगा। समझ आया, कोई दिक्कत नहीं है ना। बिल्कुल सिंप्लीफाई सिंपल तरीके के क्वेश्चंस लेके आई हूँ पहले, ताकि इससे ज़्यादा कॉम्प्लेक्स करोगे तो आपको दिक्कत ना हो। पहले आप आ, बिल्कुल सिंपल बेसिक से सीख लो। समझ आ गए तीनों क्वेश्चन। नेक्स्ट देखो, एक cough syrup contain ten M G of dextromethorphan hydrochloride. एक कफ सिरप में कितना है, दस M G dextromethorphan hydrochloride पर फाइव एम एल, मतलब कि फाइव एम एल जो सिरप है उसमें दस एम जी डेक्स्ट्रोमिथोर्फन प्रेजेंट है, पाँच एम एल में दस M G. How many milligram of drug are content in one twenty M L container of syrup. पाँच एम एल में तो दस एम जी है, तो एक सौ बीस एम एल में कितना होगा, पाँच एम एल में दस एम जी है तो एक एम एल में दस बटे पाँच मतलब कि दो एम जी, फिर वन ट्वेंटी एम एल में कितना होगा, मल्टीप्लाई करोगे टू फोर्टी। बिल्कुल सिंपल है, है ना, कोई दिक्कत है बिल्कुल होनी ही नहीं चाहिए, है ना, बिल्कुल सिंपल ही लेके आई हूँ। नेक्स्ट देखो, an elixir contain forty M G of drug in each five M L. कह रहे पाँच एम एल में चालीस एम जी ड्रग है, एलिक्सर है, पाँच एम एल में कितनी है, चालीस एम जी है, पाँच एम एल में चालीस M G. How many milligram of drug would be used in preparing four thousand M L of the elixir. देखिए पाँच एम एल में तो चालीस एम जी है, कह रहे चार हज़ार एम एल में कितना एम जी होगा, पाँच एम एल में चालीस एम जी तो एक एम एल में आपका आ जाएगा आठ एम जी, मतलब इसको सोल्व ना करो आगे, इसको साथ में ही कर लो। चार हज़ार एम एल में कितना होगा मल्टीप्लाई कर दो, इसको सोल्व कर लो, फाइव एट जा फोर्टी, एट फोर जा थर्टी टू, थर्टी टू, थाउजेंड एम जी आ गया। और इसको ग्राम में पूछते तो थर्टी टू ग्राम कर देते आप, है ना। कोई दिक-, अब क्या है, how many colchicine tablets each containing छः सौ M C G, M C G का मतलब है माइक्रोग्राम, है ना। देखिए एक ग्राम जो होता है, याद रख लो, एक ग्राम में ten raise to six microgram होते हैं। अब अगर आपको माइक्रोग्राम दे रखा होगा, आप ग्राम में कन्वर्ट करोगे तो एक माइक्रोग्राम में ten raise to minus six हो जाएगा, है ना। क्योंकि अगर आपने माइक्रोग्राम निकाला तो इस, इसको नीचे यहाँ ले जाओगे, इसके नीचे, है ना, नीचे आया और इसको फिर ऊपर लाओगे तो ten raise to minus six करोगे ना, ये तो पता होगा मेरे हिसाब से आपको। देखिए अब इसमें कन्वर्ट करना पड़ेगा आपको यूनिट, है ना। इसमें देखो डिफरेंट यूनिट है। How many colchicine tablets each containing, मतलब कि एक टैबलेट में 600 माइक्रोग्राम कोल्चिसिन प्रेजेंट है, एक में कितना 600 माइक्रोग्राम में भी प्रिपेयर्ड, कितनी कोल्चिसिन टैबलेट्स प्रिपेयर कर सकते हो 30 ग्राम कोल्चिसिन से। एक टैबलेट में छः सिक्स छः सौ माइक्रोग्राम है, तो 30 ग्राम कोल्चिसिन से कितनी टैबलेट बना लोगे, है ना। देखो 600 माइक्रोग्राम है एक टैबलेट में, तो एक माइक्रोग्राम होगा एक बटे छः सौ में, तो 30 ग्राम से कितनी बना लोगे, है ना। तो ये देखिए सिंपल आपने ये कर दोगे भाई, इसको आप मल्टीप्लाई में ले आओगे। अब ये 30 तो ग्राम था, इस 30 ग्राम को माइक्रोग्राम में कन्वर्ट करो। एक ग्राम में मैंने कहा दस ten raise to six microgram, thirty gram में thirty into ten raise to six microgram हो जाएगा ना। सिंपल है, ये आपको आना चाहिए, आना चाहिए, मस्ट है, ओके ठीक है। तो इसको आप करोगे solve one, one by six hundred multiply thirty into ten raise to six, इसको सिंपल सोल्व करो। देखिए थर्टी को करोगे सिक्स फाइव थर्टी, सिक्स नहीं ये आ, तीन का यहाँ पर देखो एक बार, ये जीरो से जीरो काट दिया, तीन दूनी छः, ट्वेंटी आएगा यहाँ पर, है ना। बस मैंने आपको ढंग से सोल्व कर रखा है ये अच्छे से, कोई दिक्कत है नहीं इसमें, है ना। अच्छा मैंने इसको यहाँ ये जो टेन एस टू सिक्स है ना, इसको खोल दिया, मतलब टेन एस टू फोर इसका हंड्रेड बाहर निकाल दिया, तो ये दो जीरो से दो जीरो काट दिया, छः पाँच जो तीस कर दिया, सिक्स फाइव थर्टी, ये five into ten S to four आ गया, मतलब कि फिफ्टी थाउजेंड, है ना। Five into ten S to four का मतलब क्या होगा, फिफ्टी थाउजेंड टैबलेट्स, है ना। तो तीस ग्राम कोल्चिसिन जो आपका है तो उससे पचास हज़ार टैबलेट्स बन सकती है। तो इसमें कोई कन्फ्यूज़न है तो देख लो, मेरे हिसाब से तो क्लियर है आपको, बस थोड़ा सा यूनिट कन्वर्ट करना था इसमें, भाई आपको माइक्रोग्राम दे रखा था और ग्राम दे दिया, फिर आपको बस ये यूनिट सेम करनी थी, है ना, और कोई दिक्कत नहीं है। तो तीस ग्राम में आपके तीस गुना दस की पावर सिक्स माइक्रोग्राम होते हैं, है ना, समझ आ रहा है।
ओके, नेक्स्ट देखो, aspirin tablet generally contain 325 M G of aspirin. Aspirin की टेबलेट्स में 325 एम जी एस्प्रिन है, मतलब कि एक टेबलेट में 325 एम जी एस्प्रिन है। How many such tablet may be prepare from 5 kilogram. अब किलोग्राम दे दिया भाई, यहाँ एम जी है यहाँ किलोग्राम है, कन्वर्ट करो। किलोग्राम को एम जी में कन्वर्ट करने के लिए क्या करोगे, एक किलोग्राम में वही ten raise to six M G होते हैं, क्योंकि किलोग्राम से पहले बनेगा ग्राम। एक किलोग्राम में हज़ार ग्राम, हज़ार और एक ग्राम में हज़ार मिलीग्राम। सिंपल याद कर लो, एक किलोग्राम में ten raise to six M G होते हैं, याद रखना इसको। तो, अ, पाँच गुना दस की पावर छः एम जी एस्प्रिन जो है आपके पास, उससे कितनी टैबलेट बनेंगी सिंपल बताना है। अभी मेरे को नहीं लगता इसमें कोई कंफ्यूजन होगा आपको, है ना। देखिए 325 एम जी से एक टैबलेट बनेगी, 325 एम जी एस्प्रिन प्रेजेंट है एक टैबलेट में, तो एक एम जी होगा, एक बटे तीन सौ पच्चीस हो जाएगा। फिर 5 किलोग्राम है तो इसको एम जी में कन्वर्ट करो, 5 किलोग्राम को एम जी में करोगे तो टेन रेज टू सिक्स से मल्टीप्लाई कर दो, तो एक बटे तीन सौ पच्चीस गुना में पाँच गुना तीन, टेन रेज टू सिक्स, ठीक है, समझ आ गया। तो एक किलोग्राम में ten raise to six M G होते हैं, तो 50 किलोग्राम में 50 into ten raise to six M G हो जाएगा। तो अभी मेरे हिसाब से आपको समझ आ गया। अब आप इसको सॉल्व कर लेना अच्छे से कॉपी में लिख के, one by three twenty five into five into ten raise to six को इसमें इसको खोल दिया कैलकुलेशन को ईजी करने के लिए, ten raise to three into ये थाउजेंड लिख दिया है ना, कैलकुलेशन को ईजी से सॉल्व करने के लिए। तो इसको आप सॉल्व कर लेना, ठीक है। तो ये क्या आ जाएगा आपका, ये आ जाएगा, देखो ये वाला आ जाएगा। फिर इसको जब आप डिवाइड कर लोगे तो आपका देखिए ये आएगा। तो कितनी टैबलेट्स हो गई, 15384, ये इतनी टैबलेट हो जाएंगी, है ना। पॉइंट जो आया है पॉइंट में आंसर, तो टेबलेट्स तो पॉइंट्स में नहीं बनेंगी ना, या तो इतनी हो या फिर इससे एक फालतू हो, तो वो आप ऑप्शंस के अकॉर्डिंग आंसर कर दोगे, है ना। तो इसमें हमने ये आंसर लिख दिया इसका, समझ आ रहा है आपको, बिल्कुल आ रहा है ना। नेक्स्ट है how many gram of digoxin. Digoxin का ब्रांड नेम लेनॉक्सिन है, तो ब्रांड नेम जरूर से देखते चलना, जो जो ड्रग्स, ड्रग्स आपके सामने आते हैं ब्रांड नेम उनको देखते हुए चलो किसका क्या है। डिजॉक्सिन का लेनॉक्सिन, ओके, क्या है, how many gram of Lanoxin would be required to make पच्चीस हज़ार twenty five thousand tablets each containing, एक टेबलेट में कितना है, two fifty M G M C G microgram of digoxin है। एक टैबलेट में कितना है, 250 माइक्रोग्राम डिजॉक्सिन है एक टैबलेट में। तो कह रहे हैं कितने gram digoxin would be required to make, आपने 25,000 टेबलेट्स बनानी है, एक टेबलेट में है 250 माइक्रोग्राम, तो 25,000 टेबलेट्स में क्या होगा, सिंपल मल्टीप्लाई कर दो, है ना। 250 को 25,000 से, तो 625 इंटू टेन टू फोर ये आ जाएगा। ये क्या है आपका माइक्रोग्राम आया है। आपसे पूछा कितना ग्राम चाहिए, अब आपने ना इस माइक्रोग्राम को ना ग्राम में कन्वर्ट करना है, ठीक है। क्या करना है, इस माइक्रोग्राम को ग्राम में कन्वर्ट करना है। तो माइक्रोग्राम को ग्राम में, छोटी यूनिट को बड़ी यूनिट में कन्वर्ट कर रहे हो तो डिवाइड कर दो टेन टू सिक्स से, क्योंकि माइक्रो है, माइक्रो के लिए टेन टू सिक्स यूज होगा, है ना। तो क्या करोगे, ये six twenty five into ten to four जो है इसको डिवाइड करो टेन टू सिक्स से, तो या फिर टेन टू माइनस सिक्स से मल्टीप्लाई कर दो, एक ही बात है, इतना तो आपको समझ के चलना पड़ेगा, है ना। तो माइक्रोग्राम को ग्राम में कन्वर्ट करना है तो या तो डिवाइड कर दो या फिर मल्टीप्लाई करोगे ten raise to minus six से, या तो टेन रेस टू सिक्स से डिवाइड करो, या फिर इसको अगर टेन रेस टू सिक्स को ऊपर लेके जाओगे ना तो ये ten raise to minus six बन जाएगा, ठीक है, समझ आ रहा है। तो ये आप, ये आ जाएगा आपका ग्राम में, ग्राम में कन्वर्ट हो गया, ये माइक्रोग्राम था, इसको ग्राम में कन्वर्ट कर दिया, ठीक है। तो आप इसको सोल्व कर लोगे ना तो आ, ये जो है आपका कट जाएगा और ये आपका ये six point two five gram आ जाएगा, ठीक है। तो ये patient is instructed to take three fifty वही microgram tablets of pergolide mesylate daily. देखिए पेशेंट को क्या इंस्ट्रक्शन दी गई है, उसको तीन, तीन पचास माइक्रोग्राम की टेबलेट्स लेनी है डेली, तीन टेबलेट पचास माइक्रोग्राम की डेली, मतलब डेली कितना जो ये है परगोलाइड लेना है, तीन को पचास से मल्टीप्लाई करोगे डेढ़ सौ, वन फिफ्टी माइक्रोग्राम जो है आपको परगोलाइड डेली लेना है। कह रहे हाउ मेनी मिलीग्राम, अब ये मिलीग्राम में पूछा है, माइक्रोग्राम में दिया, आ, मतलब कि माइक्रोग्राम में दिया, मिलीग्राम में पूछा है। Drug would the patient receive weekly, कह रहे वीक में कितनी ड्रग जो है रिसीव करेगा, डेली तो वो कितना ले रहा है वन फिफ्टी माइक्रोग्राम, वीक में कितना लेता, अगर माइक्रोग्राम लेना हो तो वीक में कितना होगा, इसको सेवन से मल्टीप्लाई कर दो, है ना, तो ये आ जाएगा वन जीरो फाइव जीरो, ये माइक्रोग्राम है। अब माइक्रोग्राम को मिलीग्राम में कन्वर्ट करोगे, या तो ten raise to minus three से मल्टीप्लाई करो, या क्या करोगे टेन रेस टू थ्री से डिवाइड करोगे, टेन रेस टू थ्री मतलब थाउजेंड से डिवाइड करोगे, तो ये आपका हो जाएगा one point zero five M G answer आ जाएगा। कोई परेशानी है, दिक्कत है तो बता देना, मेरे हिसाब से समझ आ गया। देखो यही लिखा हुआ है कि भाई आपको डेली तो इतना, अ, माइक्रोग्राम, अ, जो है ड्रग लेना है, वीक में कितना लोगे टेन, जो मतलब कि वीक के लिए एक वीक में सेवन डे सेवन से मल्टीप्लाई कर दिया, इतना माइक्रोग्राम। लेकिन आपसे कहा है एमजी में आंसर देना है, तो माइक्रोग्राम इस क्वांटिटी को एमजी में कन्वर्ट कैसे करोगे, या तो ten S to minus three से मल्टीप्लाई करो या टेन एस टू थ्री से डिवाइड करो, एक ही बात है, करोगे तो one point zero five M G weekly answer आ जाएगा। ओके।